दोस्तों, बॉलीवुड में कुछ ऐसी फ़िल्में बनाई गई जिसमें किसी के धर्म को बड़ा चढ़ाकर गलत दिखाया गया, उस धर्म को ठेस पहुंचाई गई। इन फ़िल्मों का फ़ायदा डायरेक्टरों को खूब मिलता है, क्योंकि जिन फ़िल्मों में हिंदू मुसलमान किया जाता है, वह कुछ ज़्यादा ही पसंद की जाती हैं। ऐसी फ़िल्में कुछ ज़्यादा ही पसंद की जाती हैं जो लोगों को धर्म के नाम पर लड़वाती हैं। अब सीमा हैदर के पाकिस्तान से भारत आने पर डायरेक्टर इस पर एक कहानी बनाना चाहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में कुछ ऐसी ही फ़िल्मों के बारे में बताने की कोशिश की गई है। वैसे तो मैंने किसी के बारे में इस वीडियो में गलत नहीं बोला है, कुछ गलत लगे तो माफ़ी। दोस्तों, बॉलीवुड को एक और नफरत भरी फ़िल्म बनाने की स्टोरी दी है पाकिस्तान से आई सीमा हैदर ने, क्योंकि आजकल के लोगों को ऐसी फ़िल्में काफ़ी पसंद आ रही हैं जिसमें दो धर्मों के बीच तकरार भरी नफरत पैदा हो और ये फ़िल्में पसंद भी खूब की जाती हैं, हिट भी हो जाती हैं और ख़ास बात यह है कि कमाई भी अच्छी खासी करती हैं और इंडिया के लोगों को धर्म के नाम पर लड़वा जाती हैं, इनसे कमाई अच्छी होती है। तो डायरेक्टर साहब ये बिल्कुल नहीं देखते कि इन फ़िल्मों का असर भारत की जनता पर क्या पड़ रहा है। लोग इन फ़िल्मों को देखकर सिर्फ़ रिलीजन के नाम पर फाइट कर रहे हैं। आपने देखी होंगी बहुत सारी ऐसी फ़िल्में जिसमें मुसलमानों के खिलाफ प्रोपोगंडा है। सीमा हैदर ने भी कुछ ऐसी ही फ़िल्म की स्टोरी डायरेक्टरों को दी है। शायद अब मुझे लगता है कि डायरेक्टर Anil Sharma Seema Sachin love story बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं, क्योंकि अनिल शर्मा ने सीमा के बारे में कहा है कि फीमेल तारा सिंह है सीमा, मतलब गदर की फीमेल तारा सिंह है सीमा। तो अब लगता है कि उनको अपनी अगली फ़िल्म की कहानी मिल चुकी है जो पाकिस्तान से आई सीमा हैदर ने उनको दी है। वैसे तो अनिल शर्मा अपनी अगली फ़िल्म Gadar 2 को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं। इस फ़िल्म में भी इन्होंने भारत और पाकिस्तान को ही मुद्दा बनाया है। दोस्तों, भारत पाकिस्तान लोगों के दिलों में इतनी नफरत नहीं फैलाता है जितना कि कुछ ऐसी फ़िल्में बना रहे हैं जिसमें क्या मुसलमानों को बेमतलब बड़ा चढ़ाकर गलत दिखाया गया है। ये फ़िल्में बेमतलब मुसलमानों को गलत दिखा रही हैं और हिंदुओं को भड़का रही हैं, जिससे कि भारत का भाईचारा खत्म हो रहा है। आपको क्या लगता है कि इन फ़िल्मों के ज़रिए किसी के धर्म की सच्चाई बताते हैं? बल्कि सच्चाई तो ये है कि इन फ़िल्मों के ज़रिए इन्हें कमाई अच्छी होती है। आप खुद ही सोचिए, जिनका खुद कुछ धर्म नहीं होता वो किसी के धर्म की सच्चाई कैसे बता सकते हैं? जो खुद किसी धर्म को नहीं मानते वो कैसे जानते होंगे किसी और धर्म को? दोस्तों, आपने देखी होगी फ़िल्म the Kashmir files, उसमें अनुपम खेर बने बैठे हैं सीधे साधे पंडित। और अगर आपने फ़िल्म लम्हा देखी होगी तो वहीं the Kashmir files में पंडित बने अनुपम खेर लम्हा फ़िल्म में पंडितों को खुद काटते नजर आते हैं। ये एक्टर हैं, इन्हें एक्टिंग करने का पैसा मिलता है और इन्हें पता है कि हिंदू मुसलमान मुद्दा गर्म है, इसलिए ऐसी ही फ़िल्में बनाते हैं और खूब नफरत फैलाते हैं। और अब इन्होंने सोच लिया है पाकिस्तान से आई सीमा हैदर की लव स्टोरी पर फ़िल्म बनाने का, तो शायद अब डायरेक्टर अनिल शर्मा Gadar 2 के बाद इस प्रोजेक्ट को फ्लोर पर ले जाएं।